हाय फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब? आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे हाथ में रखे दोस्तों आप ये चीज़ को तो देख सकते हैं, पौधे को देख सकते हैं दोस्तों। ये पौधा बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली होता है, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है। इसका आज मैं आप लोगों को पूरा आप इधर देख सकते हैं, पूरा ये पौधा लगा हुआ है। कई लोगों तो इसका नाम पता होगा, बहुत सारे लोगों को। दोस्तों इसे नागदोन के नाम से जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसे नागदोन के नाम से जानते हैं। हमारे हाथ में रखी इस तरह से देख लीजिए पत्ते इस तरह से, क्योंकि दोस्तों इसे नागदोन इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसके जो आप देख ही सकते हैं पत्ते नाग के फन की तरह है। बहुत आसानी से अगर आप ग्रामीण इलाकों में रहते हैं तो ग्रामीण इलाकों में मिल जाते हैं, बहुत आसानी से मिल जाते हैं। बहुत सारे इसका बेनिफिट होता है, बहुत सारे इसका चमत्कारी फायदे होते हैं। तमाम तरह की बीमारी को ठीक करने में प्रयोग करते हैं। हमने हाथ तोड़ में इस तरह से तोड़ करके इसका दूध दिखाएं। इसका दूध का बेसिकली बहुत सारे बीमारी में प्रयोग किया जाता है। अगर आप इसे जहरीला सोचते हैं तो बिल्कुल आप गलत है। इसका किसी भी तरह का मतलब ये कोई जहरीला नहीं है, ठीक है। इसका जो दूध होता है किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। तो इसका जो तासीर होता है ना ठंडी होता है, इसलिए गर्मी संबंधी बीमारी को ठीक करने का काम करता है। तो बारी बारी से मैं आप लोगों को बताऊंगा कौन कौन सा बीमारी में इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों सबसे पहले इसका प्रयोग ना बवासीर की बीमारी में किया जाता है। आप इसके जो देख सकते हैं हमारे वीडियो के माध्यम से पत्ते, तो इसके पत्ते का घोल तैयार कर लीजिए। आपको कम से कम इसका पत्ते का घोल आधा गिलास तैयार करना है और आपको प्रतिदिन पीना है। गर्मी बढ़ने के कारण अगर बवासीर की बीमारी हुआ है तो ठीक हो जाते हैं। इसके बाद दोस्तों इसका मैं आप लोगों को दूसरा उपाय बता रहा हूँ। दूसरा, जो माता बहनें जिनकी धात रोग से परेशान है, सफ़ेद पानी निकलती है। पुरुषों में धात रोग, माता बहनें में अगर सफ़ेद पानी निकलती है तो क्या करें, एक कप की रस इसका निकाल ले, ठीक है। इसका आप जो है ये पत्ते का इसका अच्छा अच्छी तरह से पीस करके एक कप रस निकाल लीजिए। एक कप रस में थोड़ा सा कम से कम आपको एक दो दाने काली मिर्च का मिला देना है। आप सकता हूँ सर आप जो है मिश्री भी मिला सकते हो। मिश्री जो तासीर होती है ठंडी होती है। फिर दोस्तों आपको पीना होता है, बिल्कुल ही ये धात रोग को ठीक करता है। माता बहने में जैसे सफ़ेद पानी नहीं कर रहा है, गर्मी बढ़ चुका है, उसे भी ठीक करने का काम करता है। अभी गर्मी का सीजन चल रहा है। गर्मी के सीजन में क्या होता है, कभी कभी मैं सभी लोगों की बात करूं तो क्या होता है, हमारे शरीर में गर्मी का टेम्परेचर बढ़ जाता है तो हम दोस्तों मार्केट में मिलने वाले कोको कोला बहुत सारे चीज़ आते हैं उसे हम पीने लगते हैं, जबकि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। इसका एक कप आप रस निकाल करके पी के देखें, बिल्कुल ही आपके शरीर में पूरी तरह से ठंडक भर देंगे, इतना ज़्यादा ये पावरफुल होता है। दोस्तों मैं आप लोगों को इसका बहुत सारा फ़ायदा बताऊंगा। हाँ, लेकिन अगर आप गर्मी संबंधी जैसे पेशाब में जलन है, पेशाब में पीलापन आता है, शरीर में गर्मी बढ़ चुका है, तो इसके लिए इसका प्रयोग बेसिकली कर सकते हैं, बेझिझक कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है। बहुत से लोग बोलते होंगे कि जहरीला होता है, किसी भी तरह के जहरीला नहीं होता, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसका प्रयोग करें। जितने में भी बीमारी में आप लोगों को इसका उपचार बताएं हंड्रेड परसेंट काम करता है। तो ये थे छोटी सी जानकारी। वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।